वेल, तो क्या भारत की नई शिक्षा नीति इन तीन नियमों को कठोरता से लागू कर पाएगी जो कि टॉप एजुकेशनल कंट्रीज में कठोरता से लागू की जाती? वो अगर सबसे पहले नियम की अगर बात करें तो वह है स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, दूसरा है वहाँ के टीचर्स कैसे होने चाहिए। वहीं तीसरे अगर नियम की बात करें तो वह है कि बच्चों के प्रति माता पिता की क्या ज़िम्मेदारी होनी चाहिए। चलिए तो उन तीन नियमों को थोड़ा विस्तार से समझते हैं जो टॉप की एजुकेशनल कंट्रीज फॉलो करती हैं। वेल फ्रेंड, तो स्वागत है हमारे YouTube channel टॉप कंपैरिजन में, जहां हम आपके लिए हमेशा लेकर आते हैं नॉलेजफुल वीडियो। चलिए मैं सबसे पहले बात करता हूं स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर्स की। तो अगर टॉप के एजुकेशनल कंट्रीज के इंफ्रास्ट्रक्चर्स की मैं बात करूं तो वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर्स स्कूल हमेशा शांत वातावरण में होता है, जो कि सिटी से बाहर हो सकते हैं या फिर उन आसपास किसी भी तरह का कोई शोर शराबा नहीं होता है। दूसरी चीज, वहाँ की क्लासेस हमेशा डिजिटली होती हैं और वहाँ की क्लासेस में हमेशा 20 से 30 बच्चे ही एक साथ पढ़ सकते हैं और वह क्लासेस सर्व सुविधा युक्त होती हैं। तीसरी चीज, प्रैक्टिकल के लिए वहाँ पर हमेशा लैब अवेलेबल होती है, जो कि थ्योरी से ज़्यादा उनको प्रैक्टिकल करने पर फोकस करती है या कहे कि प्रेरित करती है। तीसरी चीज़ है वहाँ के ग्राउंड्स। उन लोगों का मोटो रहता है कि खेल खेल के जरिए भी बच्चों को सिखाया जाए और ये सारी चीज़ें भारत की नई शिक्षा नीति में कठोरता से लागू होनी चाहिए। और अब हम बात करते हैं दूसरे नियम की, जो है टीचर्स पे लागू होने चाहिए। क्या अब भी भारत में ऐसे टीचर्स मौजूद हैं जो कि नई शिक्षा नीति को पूरी तरीके से वास्तविक स्वरूप दे पाए? शायद इसका जवाब होगा नहीं। इसके लिए मैं आपके सामने एक फैक्ट रखता हूं। भारत सरकार ने अलग-अलग राज्यों में सभी टीचर्स के लिए एक एग्ज़ाम ऑर्गेनाइज कराई, जिसमें 20 से 30% टीचर्स जो 15 से 20, 25 या 30 साल से लगातार पढ़ा रहे हैं, वह टीचर्स उस एग्ज़ाम में फेल हुए हैं। अब इस रिजल्ट को देखते हुए क्या भारत की नई शिक्षा नीति को ये टीचर्स वास्तविक स्वरूप दे पाएंगे? आप खुद कमेंट बॉक्स में जवाब दे देना फ्रेंड्स। और अगर बात करूँ टॉप एजुकेशनल कंट्रीज के टीचर्स की, तो वहाँ के टीचर्स का अगर सबसे पहले सिलेक्शन की हम बात करें तो वहाँ का सिलेक्शन इतना कठिन होता है कि जितना इंडिया में यूपीएससी एग्ज़ाम की होती है। दूसरी चीज़, उन टीचर्स में अपने सब्जेक्ट के प्रति फुल नॉलेजफुल होते हैं, साथ ही साथ बच्चों को हमेशा फ्रेंडशिप इन्वायरमेंट प्रदान करते हैं। तीसरी चीज़, अपने सब्जेक्ट में पूरी तरह प्रोफेशनल होते हैं। चौथी चीज़, वो हमेशा थ्योरी से ज़्यादा प्रैक्टिकल के थ्रू समझाने की कोशिश करते हैं। और अगर भारत की नई शिक्षा नीति या फिर NEWeducation policy को अगर ज़मीन पर उतारना है तो हमें टीचर्स के लिए कुछ कड़े कानून बनाने होंगे। क्या नई शिक्षा नीति में बच्चों के पेरेंट्स को अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करा पाएगी सरकार कठोर कानून बनाकर? अगर टॉप के एजुकेशनल कंट्रीज की मैं बात करूं तो वहां के पेरेंट्स पर इतना कठोर नियम बनाए गए हैं जिनको सुनकर आप चकित हो जाएंगे। मैं अगर एक नियम की मैं बात करूं, अगर वहां का बच्चा बिना इन्फॉर्म किए एक दिन की भी छुट्टी लेता है तो उस मामले को सीधे वहां की लोकल पुलिस हैंडल करती है। अगर मामला सही निकलता है तो उस बच्चे के माता-पिता पर कठोर सजा या फिर जुर्माना भरना पड़ता है, क्योंकि उन देशों का स्लोगन है कि this baby is nation and your futures, जिसका मतलब होता है कि यह बच्चा हमारे देश और आपका भविष्य है। वहीं अगर इंडिया की बात करें तो पेरेंट्स की बस इतनी ही जिम्मेदारी होती है कि केवल बच्चों को स्कूल में एडमिशन करवाना और बच्चों को सिर्फ इतना बोलना कि आपको स्कूल जाना है। वह स्कूल जाए या नहीं जाए उससे पेरेंट्स को कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्या सरकार पेरेंट्स को कठोर नियम बनाकर अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करा पाएगी या नहीं? देखते हैं नई शिक्षा नीति में क्या होने वाला है। और फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है, क्या सरकार इस NEWeducation policy में इन तीन नियमों को कठोरता से लागू कर पाएगी या नहीं? कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर देना। और वीडियो आपको अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। टेक केयर, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद फ्रेंड्स।